हेलो एवर्यवन और वालकम बैक आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंजेक्शन एंड इंटर्जंक्शन के बारे में बहुत ही इजी लेंगवेज में इसको समझने की कोसिस करते हैं दोनों का नाम सेम है इसकी वजह से कई बार बच्चों को थोड़ी सी करते हैं जैसे की and but yet or because यह है कंजेक्शन और इंटर्जेक्शन क्या होता है जो हम सरन एक्सप्रेशन जो देते हैं जो सरन इमोशन होता है हमारा जैसे कि किसी ब्यूटिफुल चीज को देखकर हम बोलते हैं वाव तो और उसके पीछे जब एक्सक्लेमेटरी माग भी होता ह जैसे ओं वाव इस तरह की जो वोर्ड होते हैं वो होते हैं इंटेज़क्रण कोच सेंटेंस मेने यहाँ पर लिखे है इन में से हमें इंटेफाइ करना है कंज़क्षिन और इंटेज़क्रण को तो सबसे पहला सेंतन समरा we wanted to go to the fair but it was already let you have two sentence we wanted to go to the fair हम मेले में जाना चाहते थे but लेकिन it was already late हम already late है देर हो गई तो but जो word है इसकी वज़े से ये डो sentence match हो रहे है मतलब इन दोनों sentence को मिलाने का काम किस ने किया है but तो ये हो गया हमारा conjunction तो but को हम लिखेंगे conjunction में then next sentence हमारा wait be careful when you cross to bridge रुको bridge क्रॉस करने से पहले थोड़ा सा ध्यान रखो तो ये जो wait word है और यहाँ पर पीछे exclamatory mark भी है तो wait जो word है वो हो जाएगा हमारा interjection the rivers dried up because there was no rain नदी सूख गई क्योंकि बारिस नहीं हुई तो because word जो है वो हो जाएगा हमारा conjunction because oh no I forgot we have a test today oh no मैं बूल गई कि आज तो हमारी test थी तो oh no जो word है ये एकदम sudden expression है sudden emotion है इसके पीछे exclamatory mark भी है तो ये हो जाएगा हमारा interjection then the teacher is looking at you तो ये word इसके पीछ exclamatory mark भी है ये है interjection जो अचानक से जो emotion निकलते है जो expression हमारे होते है अचानक से तो वो होते है interjection we can wait here or we can go sit inside the coffee shop we can wait here हम यहां रुक सकते हैं और हम coffee shop में जाकर अंदर बैच सकते हैं तो और word जो है ये दो sentence को join करने का काम कर रहा यहां पर तो ये है conjunction और हो जाएगा आपका conjunction तो ये difference है दोनों में conjunction and interjection में conjunction दो word दो sentence को मिलाने का काम करता है और interjection क्या होता है जो अचानक से जो emotion जो expression हमारे मूँ से निकलते है और इसके बीच exclamatory mark भी है तो वो है interjection So this is all for today I hope कि मेरा ये वीडियो आपके लिए जरूर से useful रहा होगा अगर मेरी इस वीडियो से आपकी कोई भी मदद हुई है वीडियो अगर आपके लिए useful था तो इस वीडियो को लाइक और से जरूर करिएगा चैनल पर नए हो तो subscribe कर लीजे बच्चों से ही related और भी बहुत सारे वीडियो के लिए थैंक यू फू वाचिंग इस वीडियो बाबाई